तो जो कि dean ambrose है वो काफी टीज्ड है कि वो इस महीने या फिर अगले महीने तक वापस आ सकते हैं wwe में। अभी अच्छी खबर है बट कंफर्म नहीं है, र्यूमर्स चल रहे हैं, अगर आ जाए तो बहुत अच्छी बात है। बट अगर वो इस मोमेंट पर आते हैं तो आज हम उन र्यूमर्स के बारे में बात करने वाले हैं जो कि मोस्ट प्रोबेबली होने वाले हैं और वो किस तरीके से अपनी वापसी करने वाले हैं। तो आप देख रहे हैं Wrestle Guru और मैं हूं अरमान। चलिए वीडियो में चलते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट, जैसे कि wwe ने दिखाया कि वो मेन इवेंट की तरफ जाने वाले हैं, तो उनके मेन इवेंट की तरफ जाने का इशारा ये हो सकता है कि वो wwe का ग्रेटेस्ट रॉयल रंबल भी जीत सकते हैं, जैसे कि ऑलरेडी वहां पर टीस्ड भी थे। बट अगर वो आ जाते हैं तो मेरे हिसाब से काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग रहेगा वहां पे हमें dean ambrose को देखने के लिए। नेक्स्ट चीज है, जैसे कि हमें सेथ रॉलिंस का फ्यूड जो कि देखने को मिला था, वहीं पर वो ग्रेटेस्ट रॉयल रंबल पर आ सकते हैं और जो कि इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप का मैच होने वाला है वहां पे काफी ज्यादा तंग करे वो इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियन सेथ रॉलिंस को, जो कि एक लैडर मैच है और शायद वो चैंपियनशिप मैच खत्म होने के बाद होगा, because ये टाइटल जो कि है वहां पे इन दोनों के बीच में आने वाला है। इस वजह से जो कि है इस सेकंड जो कि बुकिंग स्टेप है ये भी dean ambrose का हो जाता है। जो कि third booking step Dean Ambrose का है वो है रोमन रेंस। जैसे कि उनका रोमन रेंस के साथ फ्यूड हो सकता है। जैसे हमें पता है समोआ जो वर्सेस रोमन रेंस मैच है, वहां पर रोमन रेंस को जो कि अगर पीछे से dean ambrose अटैक कर दे और उनका मैच कोस्ट कर दे तो वो मैच काफी ज्यादा बढ़िया बन जाएगा। और Dean Ambrose versus Roman Reigns जो कि है वो भी काफी ज्यादा टीज्ड थे। और चलते हैं यानी कि आखिरी पॉइंट के ऊपर जो कि सबसे ज्यादा टीज्ड है वो कुछ इस तरीके से, जैसे कि dean ambrose टीज्ड है कि वो वापस आकर जो कि है एक टीम को लीड कर सकते हैं जिसका नाम है सैनिटी। जैसे कि सैनिटी को अभी एक प्रॉपर लीडर की जरूरत है और dean ambrose टीज्ड थे। हालांकि कोई भी चीज कंफर्मेटली नहीं आई थी, बट पीडब्ल्यू इनसाइडर जो कि है उन्होंने थोड़ी सी स्पेकुलेशन की थी कि dean ambrose अगर वापस आते हैं, उन्होंने अपने एक लिस्ट में बताया था, तो dean ambrose सैनिटी के लीडर हो सकते हैं। हालांकि इस र्यूमर को मैं वीकेस्ट र्यूमर मानता हूं अपनी लिस्ट का। चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर, तो वो जो कि है शील्ड रियूनियन। शील्ड रियूनियन जो कि है wwe में हो सकता है, वो कोई बड़ी बात नहीं है, बट dean ambrose के आते कुछ इस तरीके से हो सकता है, कोई भी अगला आने वाला पेपर व्यू हो या फिर कुछ हो। फॉर एग्जाम्पल अगर वहां पे उन्हें कोई पीछे से टीम अटैक कर दे, पहले रोमन रेंस को फिर सेथ रॉलिंस को, उसके बाद the next week पर जब वो दोनों एक साथ इकट्ठे हों और वहां पे आ जाए dean ambrose उनके साथ और शील्ड जो कि है दोबारा से रियूनियन कर जाए। और ये चीज ऐसे पॉसिबल हो सकती है अगर सेथ रॉलिंस अपनी इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप जो कि है ग्रेटेस्ट रॉयल रंबल पर ड्रॉप कर दे। तो ये थे कुछ मेरे पॉइंट्स जो कि मुझे लगता है कि इस तरीके से wwe बुक कर सकती है dean ambrose के रिटर्न। तो मुझे कमेंट्स में बताना बिल्कुल भी मत भूलना कि किस और तरीके से जो कि है ये बेटर बुक कर सकती है wwe. तो बहुत बहुत शुक्रिया देखने के लिए। यहाँ तक वीडियो देख चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर दो। आप देख रहे हैं Wrestle Guru और मैं हूं अरमान।